Welcome back दोस्तों। Xiaomi ने कल इंडिया के अंदर अपना सबसे बड़ा इवेंट ऑर्गेनाइज किया, जहां पे इन्होंने अपने most capable flagship smartphone Mi 11 Ultra के साथ में Mi 11X series को लॉन्च किया, जहां पे आपको दो स्मार्टफोन देखने को मिले, Mi 11X and Mi 11X Pro, जो कि ग्लोबली Redmi K40 और K40 Pro Plus के नाम से गए थे। यदि हम लोग यहाँ पे स्पेशली बात करते हैं mi 11 Ultra की, भाई बेस्ट कैमरा flagship smartphone है 2021 के अंदर। सुपर फोन इसे आप बोल सकते हो, डेफिनेटली बोल सकते हो। सत्तर हजार इसकी प्राइसिंग है अभी। Xiaomi ने यहाँ पे अपने Q LED TV को भी लॉन्च किया, लेकिन सवाल अब ये उठता है कि क्या Mi 11 Ultra Samsung Galaxy S21 Ultra के मार्केट को दबा देगा, जो कि अभी आपको पंचानवे हजार में मिल रहा है। Let's compare this two flagship smartphone. लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना। चलिए वीडियो पे आगे बढ़ते हैं। You are watching my YouTube channel Techexplainer. चलिए जानते हैं कुछ बढ़िया डिजाइन और वेट की सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों। आपको Mi 11 Ultra 234 ग्राम का मिलता है, 8.4 mm की थिकनेस मिल जाती है, सेरेमिक बैक मिलता है, एल्यूमिनियम का फ्रेम मिलता है, IP68 का सर्टिफिकेशन मिल जाता है, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है। Samsung S21 Ultra की बात करें, 227 ग्राम का वेट है, 8.9 mm की थिकनेस मिलती है, ग्लास का बैक है, एल्यूमिनियम का फ्रेम है, IP68 का सर्टिफिकेशन मिल जाता है, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है। लुक डिजाइन वाइज यहाँ पे दोनों स्मार्टफोन प्रीमियम लुकिंग डिजाइन को फॉलो करते हैं, लेकिन मुझे पर्सनली यहाँ पे Mi 11 Ultra का डिजाइन पसंद आया। यहाँ पे आपको स्लिम भी मिल जाता है, लेकिन थोड़ा सा हेवी वेट है। Talk about Mi 11 Ultra, क्या ही कहने हैं इस डिवाइस के। बैक पैनल पे रेक्टेंगुलर शेप्ड कैमरा, आइसलैंड पे तीन कैमरा की हाउसिंग है एंड ऑब्वियसली सेंसर्स इतने बड़े हैं तो स्पेस लगना ही था। साइड में देखोगे तो 1.1 इंचेस की छोटी सी स्क्रीन है जिसको Mi Band 5 से उधार में लिया गया है। Xiaomi की ब्रांडिंग है। On the front you get top left corner punch hole, overall धांसू डिजाइन है। टॉक अबाउट S21 Ultra, इसका डिजाइन भी प्रीमियम है। बैक पैनल पे आपको वर्टिकली चार कैमरास की हाउसिंग मिल रही है। सैमसंग की ब्रांडिंग है। On the front panel you get centre punch hole cutout, always premium. Talk about build quality, दोनों स्मार्टफोन प्रीमियम flagship कैटेगरी वाले डिवाइस है, लेकिन यहाँ पे Mi 11 Ultra ceramic back use करता है, जबकि S21 Ultra normal glass back use करता है। यहाँ पे अंतर बहुत बड़ा देखने को मिलता है आपको। सबसे पहले बात करते हैं सेरेमिक ग्लास होती क्या चीज है। सेरेमिक ग्लास जो होती है वो नॉर्मल ग्लास का एक्सट्रीम हार्डनेस लेवल होती है और ज्यादा स्ट्रांग होती है नॉर्मल ग्लास से। अगर केमिस्ट्री में थोड़ा सा घुसने की इजाजत है तो मैं एक चीज आपको बता दूं, जो नॉर्मल ग्लास होते हैं उनका कोई मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर नहीं होता है, जबकि जो सेरेमिक ग्लास आते हैं उनका मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर होता है। I hope आप लोग समझ गए होंगे। यहाँ पे आपको बिल्ड क्वालिटी Mi 11 Ultra के अंदर ही बेटर मिल जाती है। दो मूलभूत आवश्यकताओं की बात कर ली जाए, which is 3.5 mm jack and card slot, दोनों स्मार्टफोन के अंदर नहीं है, सीरियसली नहीं है। जितने बड़े flagship स्मार्टफोन होते हैं उनमें सारी ऐसी चीजों को ही टारगेट किया जाता है। बाकी स्टोरेज स्पीकर्स की बात करें, दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर स्टोरेज स्पीकर्स आपको मिलते हैं। डिस्प्ले की बात करते हैं दोस्तों, Mi 11 Ultra के अंदर 6.8 एट वन इंचेस की 2K AMOLED display मिल रही है, 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले देखने को मिलता है, एच डी टेन प्लस का सपोर्ट मिल जाता है, डॉल्बी विजन मिलता है, ट्वेंटी टू नाइन का एस्पेक्ट रेशियो देखने को मिलता है और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस का प्रोटेक्शन मिल जाता है। Samsung Galaxy S21 Ultra की बात करें, 6.8 इंचेस की 2K dynamic AMOLED 2X display मिलती है, 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले देखने को मिलता है, एच डी टेन प्लस का सपोर्ट मिल जाता है, ट्वेंटी टू नाइन का एस्पेक्ट रेशियो मिलता है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस का सपोर्ट मिलता है और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जैसे फीचर्स मिल जाते हैं। डिस्प्ले में ये दोनों ही स्मार्टफोन एक दूसरे से कुछ एक एस्पेक्ट्स में सिमिलर है, such as display size, resolution, refresh rate, touch sampling rate and many more. लेकिन दो जगह mi 11 ultra आपको बेहतर मिलता है। पहला तो यहाँ पे आपको डॉल्बी विजन देखने को मिलता है और दूसरा चीज ये है जब आप आउटडोर कंडीशंस में जाते हो तो वहां पे आपको 1700 नीट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है, जबकि S21 ultra सिर्फ 1500 नीट की पीक ब्राइटनेस को टच करता है। तो अगर आपको एक ब्राइट डिस्प्ले चाहिए तो मैं आपको पर्सनली mi 11 ultra ही प्रेफर करूंगा। हार्डवेयर की बात करते हैं दोस्तों, mi 11 ultra के अंदर स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट मिलता है जो कि फाइव नैनोमीटर प्रोसेसर पे बना है, साथ ही टू पॉइंट एट फोर गीगाहर्ट्ज की मैक्सिमम सीपीयू फ्रिक्वेंसी प्रोवाइड करता है। एड्रेनो 660 आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है एज अ जीपीयू। सॉफ्टवेयर में एंड्रॉइड 11 के साथ में MIUI 12.5 देखने को मिल जाता है। S21 Ultra की बात करें, यहाँ पे आपको Exynos 2100 देखने को मिलता है जो कि आपको 2.9 गीगाहर्ट्ज की मैक्सिमम सीपीयू फ्रिक्वेंसी प्रोवाइड करता है। माली जी सेवेंटी एट एम पी फोर्टीन वाला जीपीयू देखने को मिलता है और एंड्रॉइड 11 के साथ में वन यू आई 3.1 देखने को मिल जाता है। हार्डवेयर के अंदर थोड़ा सा समझने की जरूरत है आपको, यहाँ पे एक बेहतर परफॉर्मेंस, चाहे वो गेमिंग के लिए हो या चाहे वो मल्टीटास्किंग के लिए हो, एंड्रॉइड की दुनिया का सबसे powerful processor which is Snapdragon triple eight आपका साथ देने वाला है। अब आपका सवाल होगा, भाई यहाँ पे कोर्टेक्स एक्स वन और सुपर कोर तो आपको दोनों ही चिपसेट के अंदर देखने को मिलता है, इवन जो फ्रीक्वेंसी है वो एक्सनस टू वन डबल जीरो की ज्यादा मिलती है हाई परफॉर्मेंस कोर की, तो फिर कैसे? भाई जो प्रोसेसर की कैपेबिलिटी होती है वो सीपीयू जीपीयू को मिलाकर के मेजर की जाती है और वैसे भी स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट जीपीयू के मामले में एक्सनस टू वन डबल जीरो के जीपीयू से ग्यारह परसेंट बेटर परफॉर्म करता है। इवन बेंचमार्क में स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट एक्सनस टू वन डबल जीरो से ओवर परफॉर्म करता है। हालांकि दोनों के बीच में हार्डवेयर को लेकर के उतना भी बड़ा डिफरेंस नहीं है, लेकिन जो गेमिंग जैसी चीजें हैं उसको स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट बेटर हैंडल कर लेता है। इवन जो हेवी टास्क होते हैं उसको भी ये अच्छी तरीके से हैंडल कर लेता है। बात कर लेते हैं सॉफ्टवेयर की। एंड्रॉइड 11 तो आपको दोनों के अंदर प्रोवाइड किया जा रहा है, लेकिन MIUI 12.5 mi 11 Ultra के अंदर मिल रहा है, जहां पे आप एक हद तक जितने भी फालतू के ब्लॉटवेयर्स होते उसको अनइंस्टॉल कर सकते हो। दूसरी तरफ सैमसंग के डिवाइस में आपको मिलता है वन यू आई 3.1, जो कि काफी हद तक स्टॉक एंड्रॉइड जैसा फील करवाता है, लेकिन है नहीं। ओवरऑल देखोगे आप तो हार्डवेयर सॉफ्टवेयर में mi 11 ultra बेटर मिलेगा। चलो अभी कैमरास की बात कर लेते हैं दोस्तों। mi 11 ultra में 50 एमपी का ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है और 20 एमपी की सेल्फी मिल जाती है। बात करते हैं सैमसंग S21 ultra की, यहाँ पे आपको 108 एमपी का क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है और 40 एमपी की सेल्फी देखने को मिल जाती है। अब यहाँ पे आप बेटर किसको बोल सकते हो?
ऑब्वियसली mi 11 Ultra आपको यहाँ पे एक बेहतर कैमरा प्रोवाइड करता है। इसकी कुछ सॉलिड रीजंस है। सबसे पहले शुरुआत करते हैं DxO mark से, जो कि कैमरा की क्वालिटी को मेजर करता है। यहाँ पे mi 11 Ultra ने स्कोर किया था 143, जबकि S21 Ultra ने स्कोर किया था 121। जो दूसरा सबसे बड़ा रीजन है, mi 11 Ultra में 50 MP का Samsung GN2 sensor use हुआ है और इसके सेंसर का साइज है 1 बाय 1.12 इंचेस का, जबकि S21 Ultra में जो 108 MP का Samsung HM2 sensor use हुआ है उसका सेंसर साइज है 1 बाय 1.33 इंचेस, जो कि काफी छोटा है as compare to Mi 11 Ultra। अब इससे क्या होगा, क्या डिफरेंस पैदा होगा, जो आपको लो लाइट और डायनामिक रेंज वाली फोटोज मिलेगी वहां पे डिटेल्स अच्छी खासी देखने को मिल जाने वाली। दूसरा रीजन सुन लो आप, mi 11 Ultra के अंदर 48 MP वाला Sony IMX 586 ultra wide angle lens है और इसका सेंसर साइज है 1 बाय 2.0 इंचेस का। और जो S21 Ultra के अंदर 12 MP का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है वहां पे आपको सेंसर का साइज मिल जाता है 1 बाय 2.55 इंचेस का। इससे क्या होगा, जो आप अल्ट्रा वाइड शॉट्स ले पाओगे वहां पे आपको डिटेल्स और डायनामिक रेंज अच्छी खासी मिल जाएगी। बाकी वॉइस वगैरह तो आपको दोनों के अंदर प्रोवाइड की जा रहे हैं। बात करते हैं टेलीफोटो सेंसर की, तो आपको mi 11 Ultra में 48 MP का Sony IMX 586 वाला टेलीफोटो सेंसर प्रोवाइड किया जा रहा है, जहां पर आपको 120x जूम देखने को मिलता है और 5x ऑप्टिकल जूम मिल जाता है। S21 Ultra में 3x ऑप्टिकल जूम मिलता है और इसका जो पेरिस्कोप टेलीफोटो सेंसर है वहां पर आपको 10x ऑप्टिकल जूम मिलता है और OIS देखने को मिल जाता है। हालांकि सेल्फीज में आपको S21 Ultra बेटर मिलता है due to 40 MP selfie camera, जबकि mi 11 Ultra में 20 MP की सेल्फी है। लेकिन ओवरऑल अगर आप पूरे कैमरा डिपार्टमेंट को देखोगे तो वहां पे आपको mi 11 Ultra ही डोमिनेट करता हुआ दिखेगा। बात कर लेते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट की। आप 8K वीडियोस को 24 FPS पर रिकॉर्ड कर पाओगे दोनों स्मार्टफोन के रियर कैमरा से, और फ्रंट कैमरा से आप mi 11 Ultra में फुल HD प्लस वीडियो ही रिकॉर्ड कर पाते हो 30 FPS पे, और जो S21 Ultra उसके फ्रंट कैमरा से आप 30 FPS पे 4K वीडियो तक रिकॉर्ड कर पाओगे। बैटरी की बात करते हैं दोस्तों, mi 11 Ultra में 5000 mAh की बैटरी मिलती है, 67 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है, 67 वाट की वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट मिलता है और 10 वाट की रिवर्स चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। S21 Ultra की बात करते हैं, 5000 mAh की बैटरी मिलती है, 25 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है और 15 वाट की वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है, 4.5 वाट की रिवर्स चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। बैटरी डिपार्टमेंट में mi 11 Ultra डोमिनेट करता है S21 Ultra को, क्योंकि यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग टेक्नोलॉजी भी अच्छी मिल रही है, वायरलेस चार्जिंग की टेक्नोलॉजी भी अच्छी है, इवन रिवर्स चार्जिंग की टेक्नोलॉजी भी अच्छी है। सिर्फ फास्ट चार्जिंग टेक्नोलॉजी की बदौलत यहाँ पे आपका फोन 36 मिनट में 100% चार्ज हो जाता है और जो वायरलेस चार्जिंग है उसके बदौलत 39 मिनट में आपका फोन 100% चार्ज हो जाएगा। सबसे बड़े कंपेरिजन में कंफ्यूजन होना तो जायज सी बात है, लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक चीज कॉन्फिडेंस के साथ में बोल सकता हूँ, यहाँ पे डोमिनेशन mi 11 Ultra की तरफ से प्रो लेवल पे देखने को मिला हुआ है।
चाहे आपकी रिक्वायरमेंट डिस्प्ले हो, प्रोसेसर हो, बैटरी हो, डिजाइन हो, जो भी हो, एक ही डिवाइस बना है इसके लिए, वो है mi 11 Ultra। सबसे पावरफुल प्रोसेसर स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट है, डिस्प्ले भी प्रो कैटेगरी वाली है, कैमरास ओवर परफॉर्म करते हैं और डिजाइन तो बोले तो भाई अनबीटेबल है। We got a real super phone in flagship segment. Pricing की बात करें तो यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट सत्ताईस हजार का डिफरेंस देखने को मिलता है यदि हम लोग S21 Ultra और Mi 11 Ultra की प्राइसिंग को कंपेयर करते हैं। इतने में तो वन प्लस नॉर्ड आ जाता है। तो, तो प्राइसिंग वाइज अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ऑब्वियसली Mi 11 Ultra S21 Ultra को डोमिनेट कर रहा है और ऑब्वियसली इस कंपैरिजन का विनर भी mi 11 Ultra ही है। वैसे आप लोग बताना mi 11 Ultra आपको बेटर लग रहा है या फिर S21 Ultra आपको यहाँ पे बेटर लग रहा है। मेरे हिसाब से मैंने आपको बता दिया, आप लोग भी बताइएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। ये भी बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि इस तरीके की डेली टेक वीडियोस आपको मिलती है हमारे चैनल पे डेली बेसिस पे। फिलहाल मिलेंगे अपने अगले टेक वीडियो में, तब तक के लिए बाय।